अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी वीडियो कोई ट्यूटोरियल नहीं है। एक्चुअली आज आपके प्रोड्यूसर ने यानी मैंने एक कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया था, तो उसकी कुछ हाइलाइट्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और आपने मेरी painting को पहले देखना है और देन गेस करना है कि मेरी कौन सी पोजीशन होनी चाहिए, ठीक है। वेल, uh, हमने सबसे पहले अपनी painting पे एक्रेलिक लगाया और मीनवाइल मेरी फ्रेंड्स मुझ पर क्रिटिसाइज़ कर रही थी और कह रही थी कि मैं उनकी कॉल क्यों नहीं पिक कर रही हूँ। उन्हें अब कौन बताता कि मैं तो काम में मसरूफ़ थी। ये सीन्स थे कुछ फाउंटेन हाउस के और यहाँ पे आ, मेरी प्रिपरेशन में थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी, इसलिए मेरा मुंह फुल गुस्से वाला बना हुआ था। वेल, मैंने कंपास का सबसे पहले इस्तेमाल किया। 18 बाई 18 हमारे कैनवस का साइज़ था। जल्दी से मैंने अपने कैनवस पे जो कंपोजिशन है वो स्टार्ट की और कोई कलर मैंने अप्लाई नहीं किया था। कंपास की मदद से मैंने कंपोजिशन बनाई एंड देन मैंने एक मोटे से ब्रश के साथ स्काई ब्लू कलर का इस्तेमाल किया। मैंने फुल ट्यूटोरियल नहीं बनाया हुआ इस वीडियो का, बस आपके साथ you know एक पूरे दिन की एक्टिविटी की हाईलाइट शेयर करना मेरा मकसद था। और बाकी ये हमारे ग्रुप मेट्स हैं, मेरे टीममेट्स हैं, इन सब के साथ हंसी मजाक करते करते हम काम कर रहे थे। डिज़ाइनिंग का प्रोसेस मैंने कंप्लीट किया। देन मैंने यहाँ पे एक पैलेट में, यानी पैलेट के एक हिस्से में लीफिंग का सोचा हुआ था, ठीक है, क्योंकि मैं चाहती थी मेरी painting का लुक थोड़ा सा डिफरेंट हो। ये जो मेरे टीममेट्स हैं इनमें से ज़्यादातर मेरे स्टूडेंट्स हैं और एक मेरा कज़न है और बाकी सब you know friends वगैरह भी हैं। वेल, हम इस painting पे मार्कर्स के साथ काम कर रहे थे और एक्रेलिक colors के साथ काम कर रहे थे, क्योंकि ये लाइव कंपटीशन था तो इसमें हमारे पास you know time बहुत कम होता है, तो इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता कि हम आ, काम कर सकेंगे। मेरे कज़न ने लेकर अप्लाई किया था तो मैं उन्हें कह रही थी प्लीज़ दूर ले जाएं, दूर ले जाएं, मेरा सांस ख़राब होता है। अच्छा जी, इसके बाद स्काई ब्लू कलर पे मैंने थोड़ा सा डार्क ब्लू यानी कि phthalo blue green mix shade apply किया और उसे थोड़े से अफेक्ट्स दे दिए और ये painting की लुक आ रही थी। इसके बाद लीफ को रिमूव करने से पहले मैंने जो अपनी painting में डिज़ाइंस बनाए थे उन्हें colors करना स्टार्ट कर दिए। यहाँ पे मैंने एक्रेलिक कलर में लेमन एंड परमानेंट रेड का इस्तेमाल किया और जब मैंने उन दोनों colors को आपस में ब्लेंड किया तो वो ऑरेंज बन गया। अच्छा, मेरा जो कैमरामैन था वो एक मेरी फ्रेंड थी जो आई हुई थी वहाँ पे, तो वो मुझे असिस्ट कर रही थी, तो आ, उनकी बहुत मेहरबानी, उन्होंने ये काम कर दिया। अगर वो आज नहीं आई होती तो शायद मैं ये काम कर ही ना पाती, इतनी वीडियो रिकॉर्ड कर ही ना पाती। साथ साथ मैं उन्हें कह रही थी कि वो आसपास के सीन्स भी रिकॉर्ड करती जाएँ। वेल, यहाँ पे मैंने आ, अपनी आ, सबसे आउटर पैलेट में ऑरेंज कलर अप्लाई किया एंड इसके बाद मैंने जो बाहर हमारा सर्कल बच गया था उसे मैं खाली नहीं छोड़ना चाह रही थी, इसीलिए मैंने उसके ऊपर ऑकर में वाइट डाल के अप्लाई कर दिया।
ये एक हाफ सा ट्यूटोरियल है और हाफ सा व्लॉग आप समझ लें। और उसके बाद मैंने मार्कर की मदद से calligraphy करना शुरू की। Black and red permanent markers के साथ मैंने calligraphy की। नेम ऑफ अल्लाह मैंने लिखे और लफ्ज़ अल्लाह को मैंने चौक की मदद से कंपोज़ किया एंड then मैंने उसको वाइट कलर से लिख लिया। सारा का सारा काम मैंने आ, किया था एक्रेलिक colors की मदद से, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये लाइव कंपटीशन था तो इसमें मेरे पास इतना ज़्यादा टाइम था नहीं। वेल, यहाँ पे मुझे ये painting फिर भी बहुत सादी लग रही थी, इसीलिए मैंने इसके ऊपर यहाँ कुछ फ्री स्टाइल calligraphy ऐड कर दी। मेरी painting आप सब ने देखी है। आ, मुझे ऑनेस्टली अपनी painting से आ, सिर्फ एक या दो पेंटिंग्स अच्छी लगी। एक मेरी स्टूडेंट ने बनाई थी, एक मेरे कज़न ने बनाई थी और एक मेरे भाई ने बनाई थी। ये चार पेंटिंग्स ऐसी थी हमारी जो मुझे बहुत अच्छी लगी, ठीक है। और मुझे जो इन painting ये painting बनाने पे पोजीशन मिली है वो है थर्ड पोजीशन। तो <laughs> फ़र्स्ट और सेकंड अनफॉर्चुनेटली मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई क्योंकि जजेस वहाँ से पेंटिंग्स उठा के लेकर जा चुके थे और मेरी तो बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट थी उनसे कि वो हमें दिखाते कि फ़र्स्ट और सेकंड कौन सी पेंटिंग्स हैं, वो मैं देख ही नहीं पाई, ना उन्हें मैं रिकॉर्ड कर पाई। वेल, इतना मुझे पता है कि मेरी painting से अच्छी मैंने बनते हुए कोई painting नहीं देखी, ना मेरी painting से अच्छी, ना सर अब्दुर्राफ़ी अलवी की painting से अच्छी, ना मेरी स्टूडेंट कंदील की painting से अच्छी और ना वकास भाई की painting से अच्छी। इन चार लोगों की painting से अच्छी मैंने तो कोई painting नहीं देखी। डेफिनेटली जजेस ने कुछ ना कुछ सोच के ही जजमेंट की होगी। वेल, मुझे थर्ड प्राइज़ मिला। ये था मेरा एक छोटा सा व्लॉग एंड ट्यूटोरियल। अल्लाह हाफिज़।
जी third prize for college category Miss Rabia Hunar Kada.